तो आपको बता दें कि इंडियन एयरफोर्स का जो फॉर्म फिलिंग आपका चल रहा है उसमें काफ़ी ज़्यादा गलती हो रहा है लड़कों से, और उसमें कुछ गलती साइबर कैफ़े वाले भी कर रहे हैं, ठीक है। तो इस गलती से आपको बचना है। पिछला वीडियो में मैंने सब कुछ आपको क्लियर बता दिया था और उसी वीडियो से कुछ कमेंट्स को पिक किए हैं और उसमें आपका जो डाउट होगा आज क्लियर कर देंगे, ठीक है। और कितना आपका फॉर्म फिलअप अभी तक हो चुका है सीधे आप देख सकते हैं। टोटल रजिस्ट्रेशन जो हो गया है एक लाख तिरासी हज़ार छः सौ चौंतीस, ये कल का डाटा था और आज मान के चलिए कि आपका दो लाख क्रॉस कर गया है, ठीक है। अब जो अपडेट होगा तो आपको पता चली जाएगा, दो लाख क्रॉस हो गया है। तो जो रफ्तार है पिछला अगर बात किया जाए तो पिछला से अगर तुलना करें इस बार का जो फॉर्म फिलिंग में क्या रफ्तार है एयरफोर्स का, तो थोड़ा सा हम इसको डाउन बताएंगे, मतलब कि उतना नहीं हो रहा, पहले की अपेक्षा बहुत पहले ज़्यादा हो जाता था, ठीक है। अभी आपका दो लाख तो क्रॉस कर गया है। आज आपका उनतीस तारीख है, कल तीस होगा और आने वाला आगे दिन देखते हैं कितना, लेकिन जैसे जैसे दिन आपका नज़दीक आएगा ना तो थोड़ा सा रफ्तार भी बढ़ेगा, ठीक है। जो लड़के इंटरेस्टेड नहीं है वो भी थोड़ा सोच समझ कर अपना भरेंगे यहाँ पर, बट अभी के लिए तो रफ्तार ठीक ही ठाक है, मान के चलेंगे कि मिड रेंज में आप लेकर, मतलब कि उतना भी ज़्यादा नहीं उतना भी कम नहीं, मतलब मिड रेंज में आपका रफ्तार है अभी फॉर्म फिलिंग का, ठीक। अब देख रहे हैं कि कितना फॉर्म फिलिंग आपका गिर रहा है। टोटल आपका जो वैकेंसी है एयरफोर्स के अंदर में पैंतीस सौ वैकेंसी है आपका, ठीक है। और उसमें से मान के चलिए कि अगर आपका अभी तक के डेट में मान लीजिए दो लाख फॉर्म गिरा तो आने वाले डेट में मान के चलिए कि तीन लाख और गिर सकता है या दो लाख, मतलब कुल मिलाकर आप अंदाज़ा लगा लें कि चार से पाँच लाख तक टच कर सकता है ये, ठीक है। साढ़े चार पाँच लाख आपका फॉर्म गिरेगा और उसमें से एग्ज़ाम होगा आपका ऑनलाइन। जब आपका एग्ज़ाम होगा तो टोटल आपको बता दें कि इसमें जो शॉर्टलिस्टेड लड़के आएंगे ना वो मान के चलिए कि सत्रह हज़ार समथिंग, सोलह सत्रह सत्रह मान के चलिए आपका एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद सत्रह हज़ार लड़कों का फेज़ टू के लिए सिलेक्शन होगा। इतना ही आपका रहेगा। आप जब रिजल्ट आएगा तो खुद देखिएगा, इससे भी मे भी हो सकता है थोड़ा बहुत और कम ही रहे, मतलब मान के चलिए कि सत्रह हज़ार लड़कों का फेज़ टू के लिए बुलावा आएगा और उन लोगों का फेज़ टू के लिए लिया जाएगा, ठीक। पैंतीस सौ सीट है आपका। अब इसमें से आप पता मतलब कि आइडिया लगा लीजिए कि कुल पच्चीस सौ आपका उधर चला जाएगा एक्स में और हज़ार आपका वाई के लिए रहेगा। इतना मतलब पिछला रिकॉर्ड के ही हिसाब से ये लोग काम करेंगे, जो पिछला ऐसे ही पहले वैकेंसी जा रहा था, ठीक। तो आपको बता दें कि लगभग आपका इतना कुछ होने वाला है और सत्रह हज़ार में से आप मान के चलिए कि वहाँ से कुछ लड़के फेज़ टू के अंदर बाहर हो जाएंगे, ठीक। इनके पास कुल मिलाकर सात से आठ हज़ार जो लड़के बचेंगे मेडिकल के लिए, आधा लड़के फेज़ टू से बाहर होना ही होना है उनको, इतना मान के चलिए, ठीक है। वहाँ से लड़के आधा बाहर हो जाएंगे, तो सात आठ हज़ार मतलब मेडिकल के लिए रहेंगे और मेडिकल के बाद से ये लोग बाहर करना शुरू करेंगे वहाँ से, ठीक, क्योंकि पैंतीस सौ ही इनको लेकर जाना है। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि कितने लड़कों का सिलेक्शन होगा। अब सात आठ हज़ार मतलब फेज़ टू हो सके कि थोड़ा बहुत ये लोग मतलब कि अगर रिटर्न में ज़्यादा रिटर्न में तो उतना आएगा नहीं, सत्रह हज़ार, सोलह हज़ार पाँच सौ, सत्रह हज़ार समथिंग ये आपका फ़ेज़ टू का आ, मतलब कि डाटा होगा लड़कों का सिलेक्शन का, उसके बाद आधा निकाला जाएगा इसमें से तो ठीक है। आठ से सात हज़ार कुल मिलाकर आपका मेडिकल वगैरह फ़ेज़ टू अब देखते हैं कैसा होता है, क्योंकि पैंतीस सौ ही ले जाना है इनको। और जीडी आपको बता दें कि इस बार होगा, बहुत सारे लड़कों ये भ्रम में है कि जीडी नहीं होगा, आप ये गलत है, जीडी होगा आपका। और जीडी में आपको फ़ेज़ टू में बता दें कि लगभग जीडी में पैंतालीस से पचास ऊपर मतलब कि यही आंकड़ा होता है, लड़का आउट हो जाते हैं, ठीक है। तो जीडी में काफ़ी सारे लड़के बाहर होते हैं। फ़ेज़ टू का आपका मेन जो पॉइंट होता है जीडी होता है ग्रुप डिस्कशन। अगर आप ग्रुप डिस्कशन में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करते हैं तो आप बाहर हो सकते हैं। रनिंग में आपका लड़के बाहर होते हैं, जीडी में बाहर होते हैं, ठीक है। कुछ डॉक्यूमेंटेशन वगैरह और कुछ मतलब कि इतना मेन आपका जो फेज़ टू का बाहर होने का जो दो पॉइंट है, एक आपका जीडी है, एक रनिंग, इसमें ध्यान दीजिएगा आप। अगर पुशअप में होल्ड नहीं रहा तो बहुत ही बेहतर रहेगा, अगर होल्ड रह गया तो लड़के उसमें भी आउट हो जाते। तो आपको होल्ड का प्रैक्टिस ज़रूर करके रखना है, एक से दो सेकेंड का, ठीक है, एक दो सेकेंड आप होल्ड लगाकर अपना पुशअप करते रहिएगा। अगर ज़्यादा आपको लग रहा है कि ज़्यादा होल्ड कर सकते हो उसमें भी बेहतर है, लेकिन देखते हैं कि इस बार होल्ड कराएंगे या नहीं कराएंगे, क्योंकि पिछला बार कदम ताल था तो ये करा दिए थे, ठीक। लड़का बाहर करना था तो कदम ताल में उतना नहीं हो रहा था तो पुशअप में होल्ड होल्ड कराकर बाहर कर रहे थे। तो इस बार आप होल्ड का भी और नॉर्मल पुशअप दोनों का प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा। जीडी का भी तैयारी करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि एग्जाम के बाद आपके पास टाइम ही नहीं बचेगा। जैसे ही एग्जाम खत्म होगा, रिजल्ट आएगा, तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं देंगे ये लोग, ठीक। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, तैयारी शुरू करिए, ठीक है। और बचा आपका मेडिकल वगैरह से टोटल बाहर वाहर करके मतलब कुल ही पैंतीस सौ कर ही लेंगे मेडिकल, देखते हैं कितना क्या हो रहा था, लेकिन पैंतीस सौ ही लड़के ले जाएंगे, चाहे आपका पाँच लाख फॉर्म फिलअप हो जाए या छः लाख हो जाए या चार लाख हो जाए, जाना तो पैंतीस सौ लड़कों का ही है, ठीक। अब उसमें से चार साल के बाद पच्चीस परसेंट आउट हो जाएंगे, तो आठ सौ कुछ लड़के आपको पच्चीस परसेंट वाले में एंट्री लेंगे। अब आपको यही मकसद रखना है कि हमको आठ सौ पचहत्तर मतलब कि आठ सौ जितना समथिंग आ रहा है आपका, उसमें एंट्री ले लेना है, पच्चीस परसेंट वाला हमको चाहिए, ठीक। अब बात कर लेते हैं, कुछ लड़के बोल रहे हैं हमसे कि आ, कितना ग्रुप एक्स और वाई का एग्ज़ाम कैसे, मतलब हम दोनों की ऊपर है, हमको तो एक्स में वाई का ही देना है। कुछ लड़के बोल रहे हैं कि हम मतलब कि साइंस वाले स्टूडेंट हैं, हमको वाई का देना है। देखो अगर आपको साइंस वाले स्टूडेंट हैं, आपको सिर्फ वाई का एग्ज़ाम देना है तो बर्थ वाला सेलेक्ट मार लीजिए, ठीक है। आप चाहे साइंस वाला पेपर फेल कर जाए या पास कर जाए, क्या फ़र्क पड़ता है, वाई वाला आप पास कर जाएंगे, आपका रिजल्ट बनेगा। कोई एक आपको पास करना चाहे एक्स पास करे या वाई पास करे, बर्थ वालों में यही फ़ायदा होता है। अगर आपको पेपर देना है तो दीजिए, नहीं देना है तो अपना वाई वाला दीजिएगा, वाई में पास होना। अगर आपको एक्स का देना है तो एक्स का दीजिएगा, आपको ज़बरदस्ती थोड़ी बोला जा रहा है, किसी एक में आपको पास हो जाना है, ठीक।
और अगर आप साइंस लिए हैं तो आपको यस वाला पर ही क्लिक करना है, क्योंकि वहाँ पर सीधा पूछता है। आपके पास अगर मैथ एंड फिजिक्स है तो आप यस करेंगे तो आपके सामने ऑप्शन आएगा ग्रुप एक्स और आपका बर्थ, ठीक है। तो बर्थ में आपको पता ही है कि दोनों का होगा, तो बट आप एक चाहें तो आप एक एक्स का देना है तो दीजिएगा, नहीं है तो छोड़ दीजिएगा, वाई का ही देना है तो आराम से वाई का ही दे दीजिएगा, ठीक। तो ऐसा चीज़ है, और वाई वाले अपना वाई का ही देंगे, उनका कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, ठीक है। और बाकी अब यहाँ पर बता दें, कुछ लड़के बोल रहे हैं कि मेरा मैथ में बयालीस है, इतना है इतना है। देखो आपको क्लियर बता रहे हैं, पचास परसेंट आपका परसेंटेज होना चाहिए, ठीक है। फिफ्टी परसेंट आपका मार्क्स परसेंटेज टोटल आपका फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। इंग्लिश में ध्यान दीजिएगा, पचास नंबर या उससे ज़्यादा इंग्लिश में होना ज़रूरी है, पचास या उससे ज़्यादा आपका इंग्लिश में नंबर होना ज़रूरी है, और परसेंटेज आपका टोटल ओवरऑल फिफ्टी परसेंट या उससे ज़्यादा होना चाहिए। बाकी आपका अगर मैथ्स में अड़तालीस है, बयालीस है, ठीक है, फिजिक्स में पैंतालीस है, कोई दिक्कत वाला बात नहीं है, बट आपका इंग्लिश में पचास या उससे ज़्यादा है तो आप आराम से अप्लाई कर पाएंगे। टोटल परसेंटेज आपका फिफ्टी या फिफ्टी से ज़्यादा होना चाहिए, आप आराम से अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। और ध्यान से अप्लाई करिए और अपना फ़ोटो वगैरह का ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। फ़ोटो के नीचे आपका डेट ऑफ फ़ोटो और नाम आपका पूरा रहना चाहिए। स्लेट वाला फ़ोटो का आप यूज करिएगा। अगर आप नहीं भी किए हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। अगर कोई दोबारा फॉर्म अप्लाई किया है तो ध्यान में रखिएगा एडमिट कार्ड आ जाएगा, क्योंकि आपका नंबर और ईमेल बदल चुका है, तो दूसरा ईमेल पर आपको फेज वन का जो एडमिट कार्ड है आपका रिटर्न का वो भेज दिया जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है आपको, ठीक। बाकी आप लोग तैयारी करते रहिएगा। और ये फॉर्म फिलिंग आपका चल रहा है, अब आपके पास महीना मतलब एक महीना का टाइम ही है, तो इसमें आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Testbook का मॉक टेस्ट का सीरीज मिलेगा, वहाँ पर Testbook पर जाकर आप मॉक टेस्ट लगा लीजिएगा। Coupon Code आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगा, जहाँ से कुछ डिस्काउंट मिल जाएगा आपको। अगर आप बाई करते हैं तो पचास परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा वहाँ पे। तो आप अपने अकॉर्डिंग महीने का या सात दिन का या साल भर का, जितना महीने का साल भर का जो भी आपको बाई करना होगा, Testbook पर जाकर नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक पर क्लिक करके Code डालकर आप अपना आराम से मॉक लगाइए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बनाते जाइए, जितना मॉक दिया है ना, चैप्टर वाइज भी मॉक दिया होगा, पी वाई क्यू भी दिया होगा, तो उस Testbook में यही फ़ायदा होता है कि सारा मिल जाता है। अगर उसमें आपका परफॉर्मेंस बेहतर गया तो आपने एग्ज़ाम को फोड़ना ही फोड़ना, आप आराम से फोड़ दीजिएगा एग्ज़ाम को, ठीक है। अब एक Testbook के लिए हम अपना एक अलग से वीडियो आपको बनाएंगे, कल बता देंगे कि कैसा कैसा रहना चाहिए, कैसे करेंगे तो क्या होगा, ठीक है। तब तक के लिए गुड नाइट एंड जय हिंद सभी लोग को। बाकी चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं कल आप लोगों के लिए नए वीडियो के साथ।